हेलो नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel your new direction पर। जी हाँ, 12,460 शिक्षक भर्ती में 7 मार्च 2022 को एक बार फिर से धोखा हुआ। जी हाँ, कई तरह की कमियाँ हैं, कभी अभ्यर्थियों की होती हैं, कभी न्यायालय की होती हैं, कभी अधिवक्ताओं की होती हैं और इन्हीं कारणों से कभी सरकार की भी होती है। इन्हीं कारणों से ये भर्ती पिछले पाँच सालों से एक कदम भी आगे नहीं बढ़ पा रही है। आप देख सकते हैं यहाँ पर बताया गया है कि महाधिवक्ता अगर आज चाहते तो कोर्ट मार कोर्ट में आकर सुनवाई करवा सकते थे, लेकिन बिल्कुल भी नहीं आए और इसी कारण से सुनवाई नहीं हुई। कुल मिलाकर सब में ईगो है, चाहे वो इक्यावन जनपद के हों, zero janpad के हों, चाहे सरकार हो, चाहे अधिवक्ता हो, चाहे न्यायालय हो, सब सभी में तो इसी तरह से जो सुनवाई है वो नहीं हो पा रही है। कभी अधिवक्ता नहीं रहते हैं, कभी कोर्ट नहीं बैठती है, कभी अभ्यर्थी नहीं रहते और ऐसे करते करते कितनी सुनवाई की तारीखें लग गई लेकिन सुनवाई नहीं हुई। फिलहाल अब सभी कुछ निर्भर करता है आने वाली नई सरकार पर। 10 मार्च के बाद अगर नई सरकार बनती है तो बहुत ही अच्छी अपडेट मिल सकती है 12,460 शिक्षक भर्ती के जो नियुक्ति का इंतज़ार कर रहे हैं उन छात्रों को, क्योंकि सरकार आप सभी को पता है कि किन की बन सकती है नई में, तो उन्हीं की भर्ती है तो आसान होगा उस भर्ती प्रक्रिया को आगे बढ़ाने में लेकर नए महाधिवक्ता भी आएंगे, नई सरकार में नए महाधिवक्ता भी नियुक्त किए जाएंगे, तो सही तरह से सुनवाई होगी, उपस्थित होंगे, नए आदेश होंगे और उसी क्रम में भर्ती शुरू होगी। फिलहाल ये जो एटीट्यूड है सभी का, ये धीमे धीमे यहाँ पर समाप्त होगा और भर्ती प्रक्रिया पुनः एक बार शुरू होगी। लेकिन अब 10 मार्च का इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि उसी के बाद ही नई तारीखें यहाँ पर लगवाई जाएंगी, डिसाइड होगी, सभी चीज़ें अब 10 मार्च के बाद ही होगा, उससे पहले अब कुछ नहीं होने वाला।